नमस्कार दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं कि हमारा जो सब्जेक्ट है वो है कंप्यूटर नेटवर्क। हमने अभी तक अपने इस कंप्यूटर नेटवर्क चैप्टर की सीरीज में हम थर्ड यूनिट पे चल रहे हैं। हमने आपको बताया था कि हमारा जो कंप्यूटर नेटवर्क है वो ओएसआई मॉडल के ऊपर बेस्ड है, यानी कि ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन मॉडल। ये जो ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन मॉडल है, इस मॉडल में number of seven layer work करती हैं, जिसमें से पहली लेयर है आपकी फिजिकल लेयर, दूसरी लेयर है आपकी डाटा लिंक लेयर, तीसरी लेयर है आपकी नेटवर्क लेयर, चौथी लेयर है आपकी ट्रांसपोर्ट लेयर, पांचवी लेयर है आपकी सेशन लेयर, छठवीं लेयर है आपकी प्रेजेंटेशन लेयर और सातवीं लेयर है आपकी एप्लीकेशन लेयर। एप्लीकेशन लेयर वो लेयर है जहां पे यूजर सिस्टम के साथ इंटरैक्ट करता है। किसके साथ इंटरैक्ट करता है? सिस्टम के साथ। उसी पे वो सारे कमांड्स, प्रोसेस या डाटा के ऊपर जो भी एक्शन परफॉर्म करना होता है, वो सारी चीजें एप्लीकेशन लेयर के ऊपर में ही यूजर करता है। यानी कि अगर पूछा जाए कि वो कौन सी लेयर है जिसपे यूजर इंटरैक्ट होता है, तो वो है आपका एप्लीकेशन लेयर। लेकिन दोस्तों ओएसआई लेयर में जो हमारी सबसे पहली लेयर है फिजिकल लेयर, हमारी जो फर्स्ट यूनिट, हमारे सब्जेक्ट कंप्यूटर नेटवर्क की जो फर्स्ट यूनिट है वो टोटली कंप्यूटर नेटवर्क के ऊपर ही बेस्ड है। अगर हम बात करें कंप्यूटर नेटवर्क के ऊपर बेस्ड है तो है क्या कि जैसे कि क्या है कि कौन-कौन से इक्विपमेंट यूज होते हैं, कैसे उनके बीच में कनेक्टिविटी की जाती है, जैसे कि कौन-कौन से अगर सिस्टम यूज हो रहे हैं तो उसमें जो हमारे अ, कई सारे अ, थे, हमारा राउटर था, ये हमारा मॉडेम था, स्विचेस हैं, इसके अलावा और सारी भी चीजें हैं, ईटीसी एक्सेट्रा कह लें। मीडियम की बात करें जिनके थ्रू ये सारे के सारे आपस में कनेक्ट होते हैं, तो वो हमारे दो मीडियम हैं, एक हमारा गाइडेड और एक हमारा अनगाइडेड। ठीक है ना। अब गाइडेड का मतलब होता है आपका वायर्ड मीडियम और अनगाइडेड का मतलब होता है आपका वायरलेस मीडियम।
ठीक है, दो मीडियम है आपके, एक गाइडेड एक अनगाइडेड। यानी कि अगर ये सारी डिवाइसेस वायर्ड मीडियम के थ्रू हैं तो उसको हम गाइडेड मीडियम कहेंगे, और अगर ये सारी डिवाइसेस अनगाइडेड मीडियम के थ्रू है तो हम उसको वायरलेस मीडियम कहेंगे। ठीक है, उसके बाद से दोस्तों हम लोग सेकेंड यूनिट में आए थे। सेकेंड यूनिट में हमने देखा था, सेकेंड यूनिट जो हमारी है वो ओएसआई मॉडल की सेकेंड लेयर यानी कि डाटा लिंक लेयर के ऊपर बेस्ड है। किसके ऊपर बेस्ड है दोस्तों? डाटा लिंक लेयर, ठीक है ना, जो कि ओएसआई में आपकी सेकेंड लेयर में आती है। ठीक है, अब डाटा लिंक लेयर की जब हमने बात की थी तो हमने बताया था कि डाटा लिंक लेयर में दो हमारी सब लेयर होती हैं, एक हमारा एलएलसी होता है और एक हमारा मैक होता है। अब मैक जो है वो डिवाइस को एक्सेस प्रोवाइड करता है ताकि वो पर्टिकुलर सिस्टम के साथ उस पर्टिकुलर नेटवर्क में वो डाटा को सेंड कर सके और रिसीव कर सके। ये वायर्ड मीडियम के लिए अलग होता है, वायरलेस मीडियम के लिए अलग होता है। लेकिन वहीं बच्चों अगर हम बात करें एलएलसी की, तो एलएलसी का जो हमारा काम है वो है एरर को कंट्रोल करना, फ्लो को कंट्रोल करना, ठीक है, और बिट को फ्रेम के फॉर्म में, फ्रेम के फॉर्म में कन्वर्ट करना। तो पहली चीज मैंने कहा एरर को, फ्लो को कंट्रोल करना। अब फ्लो को कंट्रोल करने का मतलब क्या है कि सपोज कीजिए कि एक आपका सेंडर है और एक आपका रिसीवर है। सेंडर, रिसीवर, रिसेंडर की, सेंडर की प्रोसेसिंग स्पीड 100 एमबीपीएस है, ठीक है, 10 एमबीपीएस है, और रिसीवर की मान लीजिए 5 एमबीपीएस है। इस केस में क्या होगा कि सेंडर के डाटा सेंड करने की कैपेसिटी ज्यादा है, लेकिन रिसीवर के डाटा एक्सेप्ट करने की कंडीशन कैपेसिटी कम है। तो यहाँ पे क्या होगा कि हमारा जो सेंडर है वो रिसीवर को कहीं ना कहीं ओवरलोड कर देगा या इतने ज्यादा पैकेट भेज देगा कि रिसीवर उसको मैनेज नहीं कर पाएगा। तो इस कंडीशन को मैनेज करने के लिए फ्लो कंट्रोल का यूज किया जाता है, ताकि रिसीवर के सेंडिंग स्पीड कितनी भी अच्छी हो, लेकिन रिसीवर जितना चाहे उतना ही पैकेट वो सेंड कर पाए, उसके अलावा वो ना कर पाए। उसके बाद से दोस्तों एरर हैंडलिंग का कॉन्सेप्ट देखा, एरर कंट्रोल का हमने कॉन्सेप्ट देखा था। एरर कंट्रोल के कॉन्सेप्ट में हमने देखा था कि किस तरीके से जो हमारा एरर है वो ऑकर होता है। एरर ऑकर होने का मतलब क्या है कि दो चीजें हैं एरर कंट्रोल में, एक है आपका एरर डिटेक्शन, मैं लिख देता हूं यहाँ पे एरर डिटेक्शन, and error correction. दो तरीके हैं हमारे। अब एरर डिटेक्शन का काम क्या होता है कि पर्टिकुलर एरर को फाइंड करना कि जो पैकेट सेंडर से रिसीवर की तरफ जा रहा है क्या वो पैकेट सही है कि उसमें कुछ करप्शन आ गया है। जैसे कि एरर के भी कई सारे पॉइंट, तीन तरह के एरर मैंने आपको बताए थे। एक आपका सिंगल बिट एरर, एक मल्टीपल बिट एरर और एक बर्स्ट एरर, जिसके बारे में हमने पिछले लेक्चर में बताया है। आप पिछला लेक्चर देख लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि कितने टाइप के एरर थे। एरर डिटेक्शन में दोस्तों क्या होता है, बात करें अगर हम एरर डिटेक्शन की, तो एरर डिटेक्शन में क्या होता है बच्चों कि इसमें बस ये फाइंड किया जाता है कि पर्टिकुलर पैकेट में एरर है कि नहीं है। ये मैटर नहीं करता कि कितने बिट का एरर है, बस फाइंड करना कि एरर है कि नहीं है। दूसरा है हमारा एरर करेक्शन मेथड, जिसमें क्या है कि अगर एक बार एरर डिटेक्ट हो गया तो उसके बाद से ये इसका काम क्या है कि ये फाइंड करता है कि जो एरर आया वो कितने बिट का था, किस लोकेशन पे था, ताकि उसको करेक्ट किया जा सके। ठीक है, तो ये सारी चीजें हमने आपको बताई थी। बहरहाल आज हम जिस टॉपिक पे डिस्कस कर रहे हैं वो हमारा टॉपिक है कंजेशन कंट्रोल। तो what is congestion, जो हमारा पहला क्वेश्चन पुटअप होता है वो है what is congestion. तो देखिए जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है कंजेशन क्या है कि a state occurring in network layer when the message traffic is so heavy that is slow down network response time. ठीक है ना, इसी को हम कंजेशन कहते हैं। कहने का मतलब क्या है कि जैसा सपोज कीजिए ये आपका एक स्टेशन है और स्टेशन पे कई सारी जगह से ये लाइन है, मान लीजिए इसको लाइन वन कह लें, लाइन टू कह लें, इसको लाइन थ्री कह लें, और कई सारे स्टेशन से एक साथ कई सारे पैकेट जो हैं इस पे आ रहे हैं, नंबर ऑफ पैकेट अगर यहाँ पे ऑकर हो रहे हैं तो प्रोसेसिंग स्पीड सबकी एक लिमिट होती है। तो अगर एक साथ कई सारे ट्रैफिक, बहुत सारे पैकेट्स एक ही टाइम पे आ जाते हैं तो कहीं ना कहीं अगर उसकी प्रोसेसिंग स्पीड के अकॉर्डिंग अगर पैकेट्स बहुत ज़्यादा हो गए तो उसी को हम कंजेशन कहते हैं। तो ऐसे में अगर ये सारी चीज़ें होती हैं तो प्रॉब्लम क्या आती है वो देखिए इफेक्ट ऑफ कंजेशन में। तो इसमें देखिए सबसे पहले क्या लिखा हुआ है, as delay increases performance decreases, यानी कि अगर डिले इंक्रीज हो रहा है तो आपके सिस्टम का परफॉर्मेंस जो है वो डिक्रीज हो रहा है, वो तो नॉर्मली है, ये दोनों एक दूसरे के साइमल्टेनियसली है।
आ, दूसरा जैसा कि लिखा हुआ है, if delay increases transmission occur making situation worse. मतलब अगर डिले इंक्रीज हुआ तो ट्रांसमिशन की जो सिचुएशन है वो खराब हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, and congestion control is a technique by which we can manage the traffic in the network. और कंजेशन कंट्रोल वो ट्रैफिक, वो टेक्निक है जिसके थ्रू हम किसी भी नेटवर्क के ट्रैफिक को मैनेज करते हैं, ठीक है ना। मैनेज करने का काम किसका है, आपके कंजेशन कंट्रोल, ठीक है। तो आइए इसको हम डिटेल में पढ़ते हैं कि कौन-कौन से कंजेशन कंट्रोल, कैसे कंजेशन कंट्रोल को, अ, कैसे कंजेशन को कंट्रोल किया जाता है, ठीक है दोस्तों। तो सबसे पहले तो देखिए कंजेशन कंट्रोल करने के ये दो एल्गोरिथम जो है वो यूज किए जाते हैं। एक आपका leaky bucket algorithm और दूसरा आपका टोकन बकेट एल्गोरिथम। कौन कौन से बच्चों? एक आपका leaky bucket algorithm है और दूसरा आपका टोकन बकेट एल्गोरिथम है। ये दोनों के दोनों ऐसे, ये दो एल्गोरिथम्स हैं जिनका यूज करके कहीं ना कहीं हम कंजेशन को मैनेज करते हैं या फिर कहें कि कंजेशन को मैनेज करते हैं, ठीक है। अब दो एल्गोरिथम है तो हमें समझना चाहिए कि दोनों एल्गोरिथम में किस तरीके से कंजेशन को कंट्रोल करते हैं या फिर किस तरीके से कंजेशन को मैनेज करते हैं, ठीक है बच्चों। तो आज अभी जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो हम किसको डिस्कस करने जा रहे हैं, leaky bucket algorithm को। किसको करने जा रहे हैं बच्चों? Leaky bucket algorithm को। तो देखिए leaky bucket algorithm, सबसे पहले देखिए यहाँ पे जो लिखा हुआ है इसको हम पढ़ते हैं और फिर समझते हैं कि आपका leaky bucket algorithm है क्या। हाँ तो दोस्तों जैसा लिखा हुआ है, let us consider an example to understand. Imagine a bucket with a simple hole, small hole, sorry, in the bottom. No matter at what rate water enters the bucket, the outflow is at constant rate. When the packet, when the bucket is full with water, additional water entering, slipping over the sides and it lost.
तो यही है ये जो एग्जाम्पल दिया हुआ है दोस्तों, इसी एग्जाम्पल पे आपका leaky bucket algorithm जो है वो वर्क करता है। इसी एग्जाम्पल पे ध्यान से समझिएगा इसको, एग्जाम में ये काफ़ी टाइम पूछा जाता है कि leaky bucket algorithm क्या है। तो आइए अब इस फिगर के थ्रू देखने की कोशिश करते हैं। एक बकेट है जिसमें एक टैप से पानी आ रहा है और हमने एक स्मॉल सा होल उसके बॉटम पे किया हुआ है जिससे पानी ड्रॉप ड्रॉप करके नीचे जा रहा है। अब समझने वाली बात क्या है कि अगर टैप से नॉर्मल वाटर थोड़ा सा ही वाटर आ रहा है तो उस केस में टैप धीरे धीरे भरेगा और चूंकि होल आपका छोटा है तो यहाँ से पानी अपने कांस्टेंट रेट से धीरे धीरे नीचे गिरेगा, जैसा कि यहाँ लिखा है फिक्स्ड फ्लो ऑफ वाटर। अब अगर हम इस टैप को फुल कर दें तो पानी जो है वो बहुत तेजी से गिरेगा और ये बकेट बहुत तेजी से भरना शुरू होगा, क्योंकि बकेट की एक लिमिट है। कुछ देर बाद ये इतना भर जाएगा कि ये बकेट से पानी जो है वो नीचे गिरने लगेगा। देखिए इस बकेट से जो पानी है वो नीचे गिरने लगेगा। क्यों? क्योंकि टैब स्लो खुला हुआ है या पूरा खुला हुआ है जिससे पानी बहुत तेजी से आए। होल का साइज नहीं बढ़ रहा, होल एज it is है। ये जो आपका होल है ये एज it is है, जिसकी वजह से चाहे पानी तेजी से गिरे चाहे पानी धीरे धीरे गिरे, ये अपने कांस्टेंट रेट से ही पानी को नीचे गिरा रहा है, यानी आगे भेज रहा है। तो अगर टैप बहुत तेजी से नीचे गिरेगा तो उस केस में ये जो बकेट है ये बहुत तेजी से भर जाएगा और सारा पानी जो है आपका नीचे लॉस हो जाएगा दोस्तों। तो जो पानी नीचे गिर गया वो आपका लॉस हो गया। तो यही है आपका leaky bucket algorithm, यानी कि हमारा जो leaky bucket algorithm का कॉन्सेप्ट है वो इसी पे काम करता है, ठीक है ना। इसमें आप लोग एकदम कंफ्यूज नहीं हो गया। जो हमारा leaky bucket algorithm है उसको देख के आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा कि ये कैसे वर्क करता है। अगर आपको एक बार ये चीज समझ में आ गई तो आपको समझ में आ जाएगा कि leaky bucket algorithm क्या करता है, ठीक है ना। तो अब सपोज कीजिए कि ये जो आपका टैब है इसको हमने एक क्यू बना दिया, यहाँ पे हमने एक, अगर ये क्यू हो गया, अगर क्यू में प्ले जगह है तो पैकेट आपका इंटर करेगा, अगर क्यू में जगह नहीं है तो वो पैकेट आपका लॉस हो जाएगा, ठीक है ना। और यहाँ पे जो लगा है वो आपका leaky bucket algorithm लगा है। क्यों leaky bucket algorithm?
जिसका काम क्या है कि भले यहाँ कितना भी भरा हो क्यू, इधर से कितना भी डाटा आ रहा हो, ये अपने एक कांस्टेंट रेट से यानी कि फिक्स्ड रेट से डाटा को आगे ट्रांसफर कर रहा है। अगर क्यू खाली है तो ठीक है, नहीं खाली है तो वो लॉस हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आइए इसको हम नीचे देखते हैं कि कैसे ये वर्क कर रहा है। तो दोस्तों सिमिलरली जैसा कि मैंने ऊपर अभी आपको बताया था, ठीक उसी तरीके से each network interface contain a leaky bucket and the following step are involve in leaky bucket algorithm. तो ये चार स्टेप हैं जो कि leaky bucket algorithm में यूज किए जाते हैं। ठीक है, ये चार हैं, देखिए आइए कौन कौन से हैं। सबसे पहले की अगर बात करें, when host wants to send packet, अगर होस्ट पैकेट को सेंड करना चाहता है, packet is thrown into the bucket. Packet कहाँ जाएगा? बकेट के अंदर, यानी कि क्यू के अंदर। ये क्यू है आपकी। दूसरा क्या लिखा हुआ है? The bucket leak at a constant rate, जैसा कि हमने ऊपर अभी देखा। Meaning the network interface transmits packets at a constant rate. ठीक है ना, इसका मतलब क्या है कि लीक जो बकेट से लीक्स हो रहा है वो कांस्टेंट रेट से हो रहा है। इसका मतलब क्या है कि नेटवर्क इंटरफेस जो पैकेट को ट्रांसफर कर रहा है वो कांस्टेंट रेट से कर रहा है। ठीक है ना। अब तीसरा पॉइंट देखिए, burst traffic is converted to a uniform traffic by the leaky bucket algorithm. यानी जो ब्रस्ट ट्रैफिक आ रहा है वो ऑटोमेटिक वो उसको किसमें ट्रांसफर कर दे रहा है? कांस्टेंट ट्रैफिक में। ब्रस्ट ट्रैफिक को वो क्या कर रहा है? कांस्टेंट ट्रैफिक में ट्रांसफर कर दे रहा है। क्यों? क्योंकि जब ब्रस्ट ट्रैफिक आएगा लेकिन लीकी बकेट से जब होके जाएगा वो, तो चूंकि उसको कांस्टेंट रेट से जाना होगा, ठीक है ना, उसको एक कांस्टेंट रेट से ही जाना होगा, तो इसलिए हम उसको लीकी बकेट, तो कितना भी कैसा भी ब्रस्ट ट्रैफिक हो, वो जब जैसे ही leaky bucket algorithm से होके जाएगा वो उसका कांस्टेंट रेट से वो हो जाएगा। ठीक है। चौथा है, in practice the bucket is a finite queue that output at the finite rate. ठीक है, अब आइए हम इस फिगर को थोड़ा सा देख के समझते हैं। ये फिगर उसी से मिलता जुलता है जैसे कि आपका ऊपर वाला था। तो देखिए, बकेट की जगह पे यहाँ पे क्यू है, यहाँ पे डायमंड बॉक्स, हमें हमें पता है डायमंड बॉक्स जो है वो डायमंड बॉक्स जो है हमें पता है कि वो किसके लिए यूज किया जाता है। तो डायमंड बॉक्स का यूज हम किस लिए करते हैं? डिसीजन लेने के लिए, ठीक है ना। तो देखिए इधर बाहर से पैकेट अराइव हो रहा है, अगर फुल नहीं है ये क्यू तब तो वो पैकेट क्यू के अंदर चला जाएगा, लेकिन अगर क्यू फुल है तो उस केस में वो पैकेट डिस्कार्ड हो जाएगा, यानी कि लॉस हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों leaky bucket algorithm का यूज किया गया है, fetches packet from queue at constant rate. और हमने जैसा अभी ऊपर देखा कि बकेट में हमने छोटा सा होल कर दिया है और उस होल के थ्रू आपका जो पैकेट है वो कांस्टेंट रेट से पानी गिर रहा है। तो यहाँ पे भी क्या है, चूंकि leaky bucket algorithm है तो क्यू से पैकेट अपने कांस्टेंट रेट से ही निकलेगा, ना तेजी से निकलेगा ना जल्दी निकलेगा, वो एक कांस्टेंट रेट से ही निकलेगा। तो अब हुआ क्या कि अगर नॉर्मल ट्रैफिक है तब तो ठीक है, नॉर्मली वो आता गया, क्यू धीरे धीरे प्रोसेस कर रहा है, धीरे धीरे इसमें पैकेट आते जा रहे हैं। लेकिन अगर ब्रस्ट ट्रैफिक है तो उस केस में क्या होगा कि ये जो आपका leaky bucket algorithm है, तो होगा क्या कि वो सब जो है वो पैकेट जो है जब क्यू में जगह ही नहीं होगा तो वो लॉस हो जाएगा, ठीक है ना। What is the difference between when a traffic coming and we apply leaky bucket algorithm. अब देखो यहाँ पे क्या है कि अगर ट्रैफिक आया, ठीक है ना, तो अगर ब्रश ट्रैफिक आ गया तो उस केस में क्या होगा कि leaky bucket algorithm चूंकि अपने कांस्टेंट रेट से काम कर रहा है, ठीक है, तो वहां पे ये आपका जो जितना हो पाएगा, जितना वो पैकेट को एक्सेस कर पाएगा वो करेगा, बाकी को वो लॉस कर देगा। इस ग्राफ के थ्रू थोड़ा समझिए। सपोज कीजिए टू एम एक सेवन से टेन स्लॉट में टू एम बी का एम बी पी एस का पैकेट आया, उसके बाद से ट्वेल्व एम बी पी एस का पैकेट जीरो से टू के स्लॉट में आ रहा है, तो चाहे ये और इसका कांस्टेंट रेट थ्री एमबीपीएस है, तो चाहे वो टू एमबीपीएस से आ रहा है चाहे वो ट्वेल्व एमबीपीएस से आ रहा है, वो उसको कांस्टेंट रेट से ही एक्सेस करेगा, यानी थ्री एमबीपीएस के हिसाब से, ठीक है ना। अब होगा क्या कि ये आपका उस केस में मोस्टली जो है वो लॉस हो जाएगा, ठीक है ना, यानी कि जितना वो कर पा रहा है कर पा रहा है, अगर क्यू फुल हो जा रहा है तो मतलब वो बाकी का बाकी पैकेट जो है वो आपका लॉस हो जा रहा है, ठीक है ना। तो अगर नॉर्मल ट्रैफिक का केस है, नॉर्मल ट्रैफिक का केस है तो उस केस में तो ये ठीक है, नॉर्मल ट्रैफिक का केस है तो उस केस में तो ये ठीक है, लेकिन अगर नॉर्मल ट्रैफिक का केस नहीं है तो उस केस में ये ठीक नहीं है। क्यों?
क्योंकि उस केस में ये पूरी तरीके से लॉस हो जाएगा। ठीक है बच्चों, उस केस में क्या होगा कि ये पूरी तरीके से लॉस हो जाएगा और ब्रश ट्रैफिक के केस में फिर ये आपका leaky bucket algorithm जो है वो उतना सुटेबल नहीं रहेगा। ठीक है दोस्तों, लेकिन मैं इसको बेकार हम नहीं कह सकते क्योंकि जहाँ पे नॉर्मल ट्रैफिक होगा वहाँ, जहाँ पे हमें पता है कि परमानेंट यहाँ पे नॉर्मल ट्रैफिक होता है तो वहाँ पे leaky bucket algorithm हम यूज कर सकते हैं। लेकिन जब ब्रश ट्रैफिक की बात हो तो वहाँ पे जो अभी हमने कंजेशन कंट्रोल में जो दूसरा टॉपिक देखा यानी कि टोकन, टोकन बकेट एल्गोरिथम, हम वहाँ पे उसका यूज करेंगे। तो हम दोस्तों अपने अगले लेक्चर में हम टोकन बकेट एल्गोरिथम के बारे में ही डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि किस तरीके से टोकन बकेट एल्गोरिथम जो है वो leaky bucket algorithm से बेटर है और क्या कहते हैं कि ज़्यादा अच्छे से वो ब्रश ट्रैफिक को कैसे मैनेज कर रहा है। ओके दोस्तों, ठीक है।